नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो पिछले दो हफ्तों में China और ताइवान के बीच में जो तनाव है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। आपको मालूम होगा ताइवान के ADIZ यानी कि एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन के अंदर China के द्वारा रिकॉर्ड नंबर ऑफ इंकर्जन्स देखने को मिली थी, खास रूप से अक्टूबर के पहले हफ्ते के अंदर। लेकिन अब ताइवान ने भी यहाँ पे China को चेतावनी दे दी है कि do not get too close, यानी कि हम भी नौबत आने पर, हम भी ये पर्टिकुलर मौका आने पर अपनी मिलिट्री को तैयार करवा सकते हैं। यहाँ पे ताइवान की डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक खास रिपोर्ट है जो कि ताइवान की पार्लियामेंट को पेश करी गई है, उसी के कंपोनेंट्स मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। ऑल्सो डिस्कस करूंगा कि यहाँ पे जो China की बेसिकली मीडिया है वो क्या कह रही है और ताइवान की जो प्रेसिडेंट है वो क्या कह रही हैं एंड यूएसए का यहाँ पे बेसिकली क्या stand है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। अगर मुझसे संपर्क में आना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से भी मुझसे संपर्क में आ सकते हैं। Right, as you can see over here, 5 अक्टूबर 2021 की ये न्यूज़ है। बीबीसी न्यूज़ ने कवर किया, record number of China planes enter the Taiwan air defence zone. ये वाली जो इंकर्जन हुई थी सोमवार के दिन हुई थी और ये basically fourth straight day of incursion था बाय द चाइनीज एयरक्राफ्ट, जिसमें कि लगभग 150 से भी ज्यादा एयरक्राफ्ट ताइवान के डिफेंस जोन के अंदर भेजे गए थे। कई सारे यहां पर विशेषज्ञ ये कह रहे थे कि ये वाली flights could be seen as a warning to Taiwan's president ahead of the island's national day, यानी कि सीधा सीधा रूप से China के द्वारा एक चेतावनी दी गई थी कि ताइवान एक अलग कंट्री नहीं है और ताइवान बेसिकली China का ही हिस्सा माना जाता है। आपके सामने मैं दिखा रहा हूं कि 2021 की अगर इसी साल की बात करें तो 1 जनवरी को शुरू होते हुए इंकर्जन्स तो ऑलमोस्ट डेली लेवल पर हो रहे थे, लेकिन सडनली जो आप यहाँ पे देख सकते हैं सितंबर एंड में और अक्टूबर बिगिनिंग में जो इंकर्जन्स हैं ये कितने ज्यादा बढ़ चुके थे। आपके सामने है दोस्तों ये कर्व काफी ऊपर को जा रहा है और ये वाली जो इंकर्जन्स थी सितंबर एंड अक्टूबर बिगिनिंग में अपनी पीक को टच कर चुकी थी। नाउ ये आपके सामने है ताइवान का एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन, जिसको कि हम लोग ADIZ बोलते हैं, जिसमें कि China कई बार अपने एयरप्लेन्स को बेसिकली उड़ाने की कोशिश करता रहता है। अक्टूबर 9 को ये वाली भी मेजर डेवलपमेंट सामने आई थी। China के प्रेसिडेंट मिस्टर जी जिनपिंग ने यहां पर कहा था कि वो ताइवान को रीयूनिफाई करने वाले हैं। इनके द्वारा दिया गया था स्टेटमेंट जो कि आपके सामने पढ़ने वाला हूं। पहले अंग्रेजी में पढ़ूंगा फिर हिंदी में पढ़ूंगा। Taiwan independence separatism is the biggest obstacle to achieving the reunification of the motherland and the most serious hidden danger to national rejuvenation. यहां पे इन्होंने कहा ताइवान की स्वतंत्रता अलगाववाद मातृभूमि के पुनर्मिलन को प्राप्त करने में सबसे बड़ी बाधा बन चुका है और राष्ट्रीय कायाकल्प के लिए सबसे गंभीर छिपा हुआ खतरा है। ये वाला स्टेटमेंट दिया गया था China के प्रेसिडेंट मिस्टर जी जिनपिंग के द्वारा। बेसिकली इन्होंने ये इनडायरेक्टली बोला, डायरेक्टली ये नहीं कहा कि हम यहाँ पे कोई लड़ाई करने वाले हैं या फिर हम यहाँ पे कोई जंग घोषित करने वाले हैं, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से ये बोला कि क्योंकि ताइवान में अलगाववाद चल रहा है जिसके चलते हम यहाँ पर डेफिनेटली ताइवान को अपनी चाइनीज कंट्री के अंदर अब्जॉर्ब करने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। लेकिन अब जो रिसेंटली खबर सामने आई है, आज से दो दिन पहले की खबर है, Taiwan warns of tougher response if China flights get too close, यानी कि अगर China की Flights बहुत नजदीक आएंगी तो उस केस में ताइ-, ताइवान ने कहा है कि हम भी यहाँ पे एक सख्त रिस्पॉन्स देने वाले हैं। दोस्तों ताइवान का जो स्टर्न मैसेज सामने आया है वो बेसिकली ये है कि जितना ज़्यादा आप हमारे करीब आएंगे उतना ही हार्डर हम लोग इस चीज़ का रिस्पॉन्स करने वाले हैं। ताइवान की डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक रिपोर्ट को पेश किया गया है। इन्होंने कहा है कि Taiwan will be taking tougher measures to fend off the Chinese military should they get too close to the Taiwanese mainland, according to a report by the island's defence ministry, जो कि उनके लेजिस्लेटर्स को भेजी गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ताइवान के defence minister mister Chiu Kuo Cheng, इन्होंने इस रिपोर्ट को ऑलरेडी पेश कर दिया है अपने लॉ मेकर्स को। जस्ट कल ही की बात है, थर्सडे को ही इन्होंने इस रिपोर्ट को पेश किया था। इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में क्या कहा गया है उसके कंपोनेंट्स हमारे लिए काफी रेलेवेंट बन जाते हैं। इन्होंने कहा Taiwan will not start a war with China but will defend itself full on. इन्होंने साथ में यह भी कहा कि यहां पर काफी हद तक क्लियर है कि द रिपब्लिक ऑफ China यानी कि Taiwan absolutely will not start or set off a war, but if there are movements we will meet the enemy full on. यानी कि Republic of China basically Taiwan अपने आप को आरओसी बोलता है, जिस तरीके से China अपने आप को पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China बोलता है, उस तरीके से ताइवान दोस्तों अपने आप को आरओसी से संबोधित करता है। इन्होंने कहा कि हम जंग की शुरुआत नहीं करेंगे, लेकिन अगर यहाँ पे सामने वाला शुरुआत करता है तो हम डेफिनेटली दुश्मन के साथ फुल ऑन तरीके से लड़ने को तैयार हैं। इन्होंने ये भी कहा कि हम जंग के लिए प्रॉपर रूप से तैयार हैं। ये वाली खबर आप देख सकते हैं पंद्रह अक्टूबर की ही है। ताइवान न्यूज ने कवर किया, defence minister says Taiwan is prepared for war every day. इनका जो रिपोर्ट में स्टेटमेंट दिया गया था, इन्होंने ये भी कहा कि in report to the intrusions by the Chinese communist military aircraft and ships into our air defense identification zone, we will adhere to the principle of the closer they get to the island, the stronger we will hit back. यानी कि जितना नजदीक वो हमारे आने की कोशिश करेंगे उतना ही स्ट्रॉन्गर और हार्डर हम लोग हिट बैक करेंगे। अब इस चीज को लेके China ने क्या कहा है? China की गवर्नमेंट के द्वारा किसी प्रकार का ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आया है। किसी प्रकार की ऐसी वीडियो के ऊपर विश्वास ना करें जो कि आपको बता रही है कि चाइनीज गवर्नमेंट ये कह चुकी है। दोस्तों China का जो उनका माउथपीस है वो बेसिकली उनकी मीडिया बन चुकी है और उसमें भी विशेष रूप से उनका जो ग्लोबल टाइम्स का न्यूज़पेपर है उनके द्वारा जो बातें कही गई हैं आपके सामने पेश कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि if Taiwan fires it would mean that the Chinese mainland will launch a destructive retaliation. इन्होंने साथ में ये भी कहा कि even a war to liberate the Taiwan island will start. In this context the Taiwan military will never dare to fire at a PLA aircraft on such a mission. Basically ये कह रहे हैं कि ताइवान तो कभी भी हमारे ऊपर फायर करेगा ही नहीं। इनफैक्ट ये भी कह रहे हैं कि वो कभी हिम्मत भी नहीं करेंगे हमारे ऊपर किसी प्रकार का फायर करने के लिए। लेकिन दोस्तों बताना चाहूँगा कि ताइवान ने ये अनाउंसमेंट कर दी है कि ताइवान की मिलिट्री एक मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच को यहाँ पे फॉलो करने वाली है, जिसमें कि वो एयरक्राफ्ट्स हुए, शिप्स हुए और एयर डिफेंस सिस्टम्स हुए, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए अपनी चाइनीज़ मिलिट्री इनकर्जन्स को काउंटर करने के लिए तैयारियों को काफ़ी हद तक बढ़ाने वाली है, सो that उनकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो भी बढ़ी रहे और आइलैंड अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स कर सके इन केस किसी प्रकार की और चाइनीज मिलिट्री इंकर्जन देखने को मिलती है। ताइवान के प्रेसिडेंट साई इंग वेन का क्या कहना है? इन्होंने यहाँ पर कहा है कि through the grey zone activities, military threats and information manipulation, authoritarian regimes aim to erode our citizens confidence in the democratic institutions. In fact इनका यहाँ पे मानना है कि जो भी यहाँ पे दिक्कत है उसे हमें आपसी बातचीत से सुलझाना चाहिए, हमें यहाँ पे लड़ाई नहीं करनी चाहिए। इनका जो सेकंड स्टेटमेंट है उनका ये भी कहा है कि ताइवान इस हमले की अग्रिम पंक्ति में खड़ा है, यानी कि फ्रंट लाइन में खड़ा है, और हम इस तरह की ज़बरदस्ती का मुकाबला करने के लिए लगन से काम कर रहे हैं। इनकी इंटेंशन साफ है कि हम यहाँ पे लड़ाई करना नहीं चाहते हैं, लेकिन अगर सामने वाला इंसान लड़ाई करेगा तो हम उस केस में पीछे नहीं हटेंगे। But again it has to be made very very clear कि यहाँ पर ये लोग लड़ाई को शुरू नहीं करना चाहते हैं। अगर बात करें कि अमेरिका का इस पूरे के पूरे कहानी में फिलहाल stand क्या है, दोस्तों अमेरिका का stand वैसे तो इन्होंने कभी प्रॉपरली नहीं कहा है। कुछ कुछ रिपोर्ट्स आपके सामने इस तरीके से आ रही हैं कि USA will support Taiwan amid the Chinese threat, लेकिन दोस्तों अमेरिका का जो stand है वो काफी डिप्लोमेटिक है, आपको समझना होगा। यूएसए ने कहा है कि USA will continue to support a peaceful resolution of cross strait issues which are consistent with the wishes and the best interest of the people on both sides. यानी कि इन्होंने किसी भी कंट्री को ऑब्वियसली यहाँ पे सपोर्ट नहीं किया है। इवन दो हम लोग ये जानते हैं कि आज की डेट में यूएसए China को अपना दुश्मन मानता है और ताइवान को अपना सपोर्टर मानता है, बट फिर भी अगर ऑफिशियल स्टैंड की बात करें तो यूएसए के द्वारा किसी एक कंट्री को एक्चुअली सपोर्ट नहीं किया गया है। इस तरह की न्यूज़ आपको काफी देखने को मिलेगी, बट अगेन उसको पूरा पढ़िए तब जाके समझिए कि एग्जैक्टली यूएसए यहाँ पर क्या stand ले रहा है। जैसे ही कोई नई डेवलपमेंट आती है आपके सामने हम लोग पेश करेंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि Unacademy का रिजल्ट काफी शानदार रहा है। अगर आप भी Unacademy से अपनी तैयारी को शुरू करना चाहते हैं, ध्यान रखिए कि ये वाले कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल करवाए गए हैं। अगर आप लोग मेरा कोड यूज करते हैं ANIUPSC तो आपको डिस्काउंट्स के साथ साथ मेरी पर्सनल गाइडेंस और व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड करवाया जाएगा। इसके अतिरिक्त आपके लिए ये सारे के सारे बैचेस शुरू करवाए जा चुके हैं और मेरे द्वारा भी ये वाले बैचेस आपको अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। रविवार को होने वाले कॉम्बैट में हिस्सा डेफिनेटली लीजिए using my code ANIUPSC. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.